हेलो स्टूडेंट स्टूडेंट आज का जो टॉपिक होगा Class 12th स्टैंडर्ड के chapter नंबर टेन से होगा और हमें पता भी है हम chapter कौन सा पढ़ रहे हैं, microbes इन ह्यूमन वेलफेयर्स। ठीक है, तो इसके कुछ टॉपिक शेष हैं, जल्दी आपका लेसन फिनिश होने वाला है। आज का हम यहाँ पे टॉपिक जो डिस्कस करने वाले हैं वो microbes को हम किस तरीके से घरेलू उत्पादों में यूज करते हैं, किस तरीके से उसको बनाते हैं, आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो इसके पहले भी हम बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स को कवर कर लिया था, जैसे कि हमको चीज़ बनाना है और ऐसे बहुत सारे मैटर्स जो कि आपके microbes के द्वारा क्या किए जाते थे, प्रिपेयर किए जाते थे, उसको जो है हम बना लिए थे। आज जो है आपका हम इसी से रिलेटिव इसी से रिलेटिव जो है नेक्स्ट टॉपिक आपका डिस्कस करने वाले हैं, preparation of preparation of bread and beer, preparation of preparation of bread and beer, ये आपका टॉपिक होगा। इसके पहले हम प्रिपरेशन ऑफ चीज़ के बारे में पढ़ लिए थे। ठीक है, तो ये आपका जो हाउस होल्ड चल रहा है microbes इन हाउस होल्ड, इसका कुछ टॉपिक्स हमने डिस्कस किया था। इसका जो नेक्स्ट हम यहाँ पे डिस्कस करने चल रहे हैं preparation of bread and beer, means किस तरीके से ब्रेड और बेयर को हम घर पे क्या करते हैं, यूज करते हैं, उसको बनाते हैं। अब यहाँ पे कौन सा फंगस हेल्पफुल होता है और इसका यूज हम कहाँ पे करते हैं, दिख रहा है यहाँ पे किस तरीके से हम इसको यूज करते हैं, कौन सा ऐसा फंगस है, उसका नाम क्या है, ठीक है, और उसको बनाने के लिए हम क्या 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 चीज़ें क्या करते हैं यहाँ पे इन्वॉल्व करते हैं। तो देखिए, it is responsible for yeast, ठीक है, it is responsible for yeast, it is responsible for yeast, ठीक है, ईस्ट वाला हम फंगस यहाँ बोल सकते हैं इसको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने लिखा it is responsible for yeast, मतलब कि जो ब्रेड होता है एंड जो बेयर होता है इसको बनाने के लिए हम ईस्ट अथवा हम फंगस बोल सकते हैं। अब उस फंगस का क्या नाम है, उस फंगस का क्या नाम है, सैक्रो, ठीक है, सैक सैक्रो माइसीज, ठीक है, सर्वेसी। अब देखिए यहाँ पे हमने लिखा कि ब्रेड एंड beer को बनाने के लिए, किसको बनाने के लिए, जो ब्रेड आप बनाते हो और जो beer आप बनाते हो, ठीक है, जो प्रिपरेशन की जाती है आपकी ब्रेड एंड beer की, ये रिस्पॉन्सिबल होता है कि ईस्ट होता है। क्या होता है कि ईस्ट होता है, जिसे हम फंगस बोलते हैं, और उस फंगस का क्या नाम है जिससे ब्रेड एंड beer को बनाया जाता है, तो माइक्रो सॉरी सैक्रोमाइसीज सर्विसी, उसका क्या नाम है, सैक्रोमाइसीज सर्विसी। तो आपको यहाँ ये पता भी होना चाहिए कि ब्रेड और beer बनाने के लिए कौन सा फंगस, कौन सा यीस्ट रिस्पॉन्सिबल होता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो ब्रेड होता है इसे बैरियर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बैरियर। एंड जो यहाँ पे beer होता है इसका सेकेंड नेम आपका जो होता है वो आपका ब्रेकर होता है। तो बैरियर एंड ब्रेकर, अगर बैरियर्स की बात करेगा तो that is breed बोलते हैं, ठीक है, और beer की बात करेगा तो ब्रेकर, ठीक है। इस तरीके से आप इसको दिमाग में दूसरा भी नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसका हम यूज कहाँ कहाँ करते हैं, ठीक है, कहाँ कहाँ यूज करते हैं ब्रेड एंड बेयर्स को बनाने के लिए, ये पता हो गया हमको। कौन सा फंगस हेल्पफुल है, माइक्रो सैक्रोमाइसिस सर्विसी, ठीक है, क्या है, सैक्रोमाइसिस सर्विसी। अब देखिए जैसे आप देखे होंगे कि जो डबल रोटी होती है, ठीक है, क्या होती है, जो डबल रोटी बनाई जाती है, ब्रेड बनाया जाता है, या आप कोई चीज़ जो बनाते हो तो कुछ ऐसी चीज़ें होती जो ग्रोथ कर जाती है। जैसे डबल रोटी आप बनाते हो उसको इंडस्ट्री में भट्टी में क्या करते हैं डालते हैं तो वो ग्रोथ कर जाती है, क्या कर जाती है, फूल जाती है, ठीक है, क्या की जाती है, फ्लफी हो जाती है, क्या हो जाती है, फ्लफी, क्या हो जाता है, फ्लफी मतलब वो फूल जाती है, क्या हो जाती है, फूल जाती है। या जो डो होती है, जो इडली होती है, जो आपकी इडली होती है वो भी फूल जाती है ना। तो ये सारी चीज़ें क्यों फूल जाती हैं, इसमें से प्रोड्यूस होती है गैस, क्या प्रोड्यूस होती है, प्रो, कौन सी गैस प्रोड्यूस होती है, सी ओ टू, क्या होती है, सी ओ टू प्रोड्यूस होती है। मीन्स जैसे कि हम आटे को गूंथते हैं या ब्रेड को बनाते हैं, ठीक है, इडली को बनाते हैं, तो यहाँ पे जो आपका सी ओ टू होता है वो क्या करता है, उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर लेता है। कौन सा, सैक्रोमाइसिस सर्विसी, जिसे हम ईस्ट फंगस बोलते हैं। तो और यहाँ पे जो एथिल अल्कोहल होता है, जिसको हम बोलते हैं C two H five O H, ठीक है, C two H five O H, इसको हम दो तरीके लिख सकते हैं, C H two C H three O H. कैसे? कहीं कहीं आपको ये मिलेगा, कहीं कहीं ये मिलेगा, जैसे यहाँ दो कार्बन है तो यहाँ का एक कार्बन एक कार्बन, यहाँ दो लिख दिया गया है। यहाँ पे तीन, यहाँ पे आपका पांच हाइड्रोजन लिखा गया है, ठीक है, और यहाँ पर भी पाँच होगा आपका, ठीक है। कैसे? दो यहाँ का हाइड्रोजन, दो यहाँ का, पाँच हो गया, ओ एच लगा ऑल, ठीक है। तो जब ये फ्लफी हो जाता है, क्योंकि ये जो ईस्ट होता है ये क्या करता है, सी ओ टू को प्रोड्यूस करता है, या हम कह सकते हैं एथिल अल्कोहल, दोनों के एब्जॉर्बेशन से आपकी जो इडली होती है, आपका जो ब्रेड होता है, वो क्या कर जाता है, ग्रोथ कर जाता है। क्या कर जाता है, ग्रोथ कर जाता है। इसी कारण से आपकी जो डबल रोटी होती है, जो इडली होती है, ठीक है, वो क्या कर जाती है, वो फ्लफी हो जाती है, फूल जाती है, ठीक है। तो स्टूडेंट आपको यहाँ तक अच्छे से पढ़ना है। हम इसको एक बार फिर से समझ लेते हैं। हम पढ़ रहे थे preparation of bread and beer, means किस तरीके से ब्रेड और बियर्स का क्या करते हैं, यूज करते हैं और उसको हम बनाते हैं। और यहाँ पे देखिए लिखा गया it is responsible for yeast, मतलब जो ब्रेड होता है और जो बियर आपकी बनाई जाती है, एक ईस्ट होता है जिसे हम फंगस बोलते हैं। इस फंगस का क्या नाम है, सैक्रोमाइसिस सर्विसी। यही फंगस होते हैं जो कि ब्रेड एंड बेयर्स का ब्रेड को बनाने के लिए हेल्पफुल होते हैं। अभी हमने बताया जो इडली होती है, जो आपकी डबल रोटी होती है, जो ब्रेड होता है, आप जब उसको बनाते रहते हो तो वो क्या हो जाती है, फ्लफी हो जाती है, फूल जाती है। क्यों? क्योंकि उसमें C two H five O H जिसे बोलते हैं, दो तरीके से यहाँ लिखा जाता है इसका फार्मूला, ये दोनों रिप्रोड्यूस होते हैं। आफ्टर इसी के कारण जो आपकी इडली होती है, जो आपकी डबल रोटी होती हो जाती हो क्या हो जाती है, वो वो फूल जाती है, ठीक है। तो स्टूडेंट आपको यहाँ तक अच्छे से पढ़ना है। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है, कोई क्यूरी है, तो आप कमेंट कर सक कमेंट कर सकते हैं और हमसे पूछ सकते हैं। स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। Thank you class.